नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ Aarti Prajapati. Aarti Prajapati YouTube channel पर आप सभी का हार्दिक स्वागत करती हूँ। दोस्तों, हमारे यहाँ UGC NET paper one and paper two psychology की प्रिपरेशन कराई जा रही है। आज का हमारा जो यूनिट है वो हमारा यूनिट है Paper -1 का, यानी कि हमारा यूनिट नंबर 4 है COMMUNICATION। तो आपने देखा दोस्तों कि COMMUNICATION क्या है, यानी कि COMMUNICATION का मीनिंग मैंने आपको बताया था, उसके बारे में डिटेल्स में बताया था। फिर जाकर हमने ये भी देखा था कि COMMUNICATION की प्रोसेस जो होती है वो किस तरीके से होती है, ओके। और उसके बाद हमने क्या देखा था दोस्तों, उसके बाद हमने टाइप्स ऑफ COMMUNICATION, यानी कि COMMUNICATION के जितने भी टाइप्स थे मैंने आपको बता दिए। अब हम देखने वाले हैं कि EffectiveClassroomCommunication किस तरीके से होता है, यानी कि प्रभावी कक्षा स-, संचार जो होता है वो किस तरीके का होता है। यानी कि क्लासरूम में अगर आपको जो COMMUNICATION करना है वो इफ़ेक्टिव बनाना है तो उसके लिए किस तरीके का COMMUNICATION होना चाहिए, ओके। तो आज उसके बारे में हम बा-, जानकारी लेंगे। आप सभी को, अगर आप सभी ने प्रीवियस ईयर के पेपर्स देखे होंगे तो वहाँ पर आपको देखने को मिलेगा कि प्रभावी कक्षा संचार के रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं, ओके। तो चलिए दोस्तों, टॉपिक पर जाने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर कर दीजिए और इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि इस चैनल पर जो भी नोटिफिकेशन डाली जाती है या फिर कोई भी वीडियो डालो, डाला जाता है तो उस वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए, ओके। चलिए दोस्तों, देखते हैं EffectiveClassroomCommunication के बारे में। तो दोस्तों देखिए, EffectiveClassroomCommunication, अ, किस टाइप का होना चाहिए उसके बारे में देखते हैं। तो कक्षा में शिक्षक का दृष्टिकोण हमेशा कैसा होना चाहिए, सकारात्मक होना चाहिए। यानी कि, अ, जो भी कक्षा है तो उस कक्षा में अगर देखिए शिक्षक जो है वो अपना दृष्टिकोण, अ, अगर सकारात्मक नहीं रखेगा तो बच्चों में भी, अ, उसकी इफ़ेक्ट पड़ेगी, है ना। तो वहाँ पर COMMUNICATION में भी क्या होगी, इफ़ेक्ट होगी। तो अगर बच-, अगर टीचर जो है वो सकारात्मक यानी कि पॉजिटिव दृष्टिकोण अपनाता है तो बच्चों के जो आत्मविश्वास होता है उसमें भी बढ़ावा होता है। यानी कि छात्रों का आत्मविश्वास बढ़ाने के लिए टीचर का सकारात्मक दृष्टिकोण होना आवश्यक होता है, ओके। दूसरी बात देखिए दोस्तों कि कोई भी टीचर होता है उसको साइकोलॉजी आनी चाहिए, ये मेनली बात है। अगर किसी शिक्षक को साइकोलॉजी नहीं आती है तो वो अपनी कक्षा में अच्छे से, अ, बच्चों के साथ COMMUNICATION नहीं कर पाएगा, ओके। तो उसे साइकोलॉजी अच्छे से आनी चाहिए। फिर इंडिविजुअल डिफरेंस के बारे में उसे पता होना चाहिए। जो टीचर है उसे इंडिविजुअल डिफरेंस के बारे में पता होना चाहिए। इंडिविजुअल डिफरेंस क्या होता है कि वैयक्तिक जो भिन्नताएँ होती है, हर एक व्यक्ति, एक समान नहीं होता है, हर एक की रस अलग, हर एक के रस अलग होते हैं, उनकी रुचियाँ अलग होती है, है ना, उनकी योग्यताएं अलग होती है, हर बच्चे में कुछ ना कुछ अलग देखने को मिलता है। तो इसे ही हम बोलते हैं इंडिविजुअल डिफरेंस। तो इंडि इंडिविजुअल डिफरेंस के बारे में भी शिक्षक को पता होना चाहिए। ओके, समावेशी शिक्षा के अनुसार कक्षा का क्या होना चाहिए, संचालन होना चाहिए। यानी कि समावेशी कक्षा में क्या होता है, मैंने आपको समावेशी शिक्षा का पूरा एक वीडियो बनाकर यहाँ पर रखा हुआ है टीचिंग एप्टीट्यूड में। तो समावेशी शिक्षा में मैंने बताया था आपको कि जहाँ पर साधारण सामान्य बच्चे और असामान्य बच्चे, ओके, असामान्य बच्चे किस में आएंगे, जो 90 आईक्यू से आ, कम होंगे या तो फिर वन हंड्रेड टेन से ज़्यादा आईक्यू वाले होंगे, वो सभी असामान्य में आएंगे। ओके, यानी कि प्रतिभाशाली बच्चे होंगे और मंद बुद्धि के जो बच्चे होंगे वो सभी किस में आएंगे, असामान्य में आएंगे। तो जब सामान्य बच्चों के साथ ऐसे असामान्य बच्चों को भी एक साथ एक समान एक जैसा जो पढ़ाया जाता है, विषय वस्तु पढ़ाई जाती है, समझाई जाती है, सिखाई जाती है, उसे ही हम कहते हैं समावेशी शिक्षा। एक ही क्लासरूम में, ओके, उनको अलग नहीं बिठाना है। मान लीजिए कोई दिव्यांग बच्चा है तो दिव्यांग बच्चे को हम उसको अलग नहीं बिठाएंगे, लेकिन जो सामान्य बच्चे हैं उनके साथ बिठाएंगे और उनके साथ ही उनको जो सामान्य बच्चों को हम जो भी कंटेंट सिखा रहे हैं वो ही कंटेंट हम दिव्यांग बच्चों को भी एक साथ उनके साथ ही सिखाएंगे। ओके, इनमें किसी भी प्रकार का हम भेदभाव नहीं करेंगे, उसे हम कहते हैं समावेशी शिक्षा। तो क्लासरूम में समावेशी शिक्षा के अनुसार क्या होना चाहिए, कक्षा का संचालन होना चाहिए। नैदानिक विधि के द्वारा अध्येता की समस्या का समाधान करना चाहिए, निदान करना चाहिए। मान लीजिए किसी बच्चे को नहीं आता है तो क्यों नहीं आता है, इसके रीज़न ढूंढना, उसे उसके रीज़न ढूंढकर उसका उपचार करना, यानी कि निदान करना कि क्या आ, क्या हकीकत है, क्यों उसे नहीं आ रहा है। मान लीजिए कोई बच्चा है आ, हर रोज़ होमवर्क करके नहीं आता है, तो आप क्या करेंगे, आप उसका चेक करेंगे, उसका रीज़न ढूंढेंगे और उसका उपचार करेंगे कि मान लीजिए आपको जानने को मिलता है कि बच्चे को घर पे होमवर्क करने के लिए टाइम नहीं मिलता है क्योंकि घर पे सब लोग उसे काम करवाते हैं, तो आप उसका क्या करेंगे, उपचार करेंगे और उसके माँ बाप के बच्चों बच्चे के माँ बाप को समझाएंगे कि भाई इस तरीके के नहीं होना चाहिए, अपने बच्चे को पढ़ाओ ताकि वो बड़ा होकर एक अच्छा इंसान बन सके। ओके, तो ये क्या किया आपने, उपचार किया है ना। तो इस तरीके से निदानिक विधि द्वारा अध्येता की समस्या का क्या करना चाहिए, समाधान करना चाहिए। क्लासरूम को इफेक्टिव बनाने के लिए कुछ बातें ध्यान में रखनी चाहिए। चले कौन सी बातें ध्यान में रखनी चाहिए, तो लोकतांत्रिक वातावरण होना चाहिए। ओके, सभी के लिए एक समान वातावरण होना चाहिए। प्रतिक्रियागामी वातावरण होना चाहिए, यानी कि टीचर अगर बच्चों को कुछ सिखा रहा है तो बच्चे की, बच्चे का फीडबैक भी मिलना चाहिए, ओके। ऐसे ही टीचर पढ़ाए जाए पढ़ाए जाए और बच्चे कुछ भी ना समझे, कुछ भी ना बोले, तो उसका मतलब क्या होता है कि वहाँ पर प्रभावी संचार नहीं हो रहा है, EffectivE COMMUNICATION नहीं हो रहा है, ओके। टीचर बोलता ही जाता है, बोलता ही जाता है, बोलता ही जाता है, बच्चे ऐसे सुनते ही जाते, सुनते जाते, सुनते जाते, लेकिन बच्चे किसी भी प्रकार का फीडबैक नहीं देते, यानी कि बच्चे कुछ भी नहीं बताते, कुछ भी प्रश्न नहीं करते हैं। तो आपको मान लेना चाहिए कि हमारा जो कक्षा संचार है वो कैसा है, वो प्रभावी नहीं है, ओके। छात्र शिक्षक से प्रश्न पूछता होना चाहिए, तो छात्र क्या होनी चाहिए, वह शिक्षक को प्रश्न पूछते होने चाहिए, यानी कि प्रभावी कक्षा संचार में क्या होना चाहिए कि बच्चे जो होते हैं वो टीचर को प्रश्न करने चाहिए, उसे बच्चे को प्रश्न माइंड में होने चाहिए, आने चाहिए उसे। टीचर कुछ पढ़ा रहा है तो उसके माइंड में, उसके दिमाग में प्रश्न आना चाहिए कि इसका मतलब क्या है, इसका ये मतलब है तो इसका क्या होगा, अब क्या होगा, कुछ ना कुछ उसके दिमाग में कुछ नया ऐड होना चाहिए, ओके। तो बच्चे क्या करनी चाहिए, प्रश्न पूछते होने चाहिए, तभी जाकर हम उसे कह सकते हैं कि प्रभावी कक्षा संचार हो रहा है, ओके। उसके बाद देखते हैं दोस्तों जार्गन भाषा मुक्त संचार। मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया जार्गन भाषा किसे कहते हैं कि विशिष्ट भाषा का उपयोग जहाँ पर किया जाता है और उन भाषाओं का उपयोग इस तरीके से किया जाता है कि दो व्यक्ति जो आपस में जार्गन भाषा यानी कि विशिष्ट भाषा में बातचीत करते हैं तो यहाँ पर तीसरा व्यक्ति है उसे ये पता नहीं चलता कि ये दोनों कौन सी लैंग्वेज में, कौन सी भाषा में, कौन से कोड में बात कर रहे हैं, क्या बात कर रहे हैं, ओके। मैंने आपको एग्जाम्पल भी दिया था कि नॉर्थ इंडिया के जो लोग हैं वो हिंदी जानते हैं और साउथ इंडिया के लोग हैं वो इंग्लिश नहीं जानते हैं, और यहाँ पर ये नॉर्थ इंडिया वाले जो दोनों व्यक्ति हैं वो हिंदी में एक दूसरे के साथ कम्युनिकेशन कर रहे हैं, बातचीत कर रहे हैं। तो यहाँ पर ये जो साउथ इंडिया वाला जो व्यक्ति होगा जो हिंदी को जानता ही नहीं है तो वो कंफ्यूज हो जाएगा कि यार ये दोनों क्या बात कर रहे हैं, यानी कि कहने का मतलब है ये दोनों इस तरीके से बात कर रहे हैं कि ताकि तीसरे व्यक्ति को पता ना चले, ओके। उसे ही हम कहते हैं जार्गन भाषा, यानी कि विशिष्ट भाषा का प्रयोग करके वो लोग क्या करते हैं, कम्युनिकेशन करते हैं, और इस तरीके से कम्युनिकेशन करते हैं कि दो व्यक्तियों के बीच की बात तीसरा व्यक्ति नहीं जान पाता है, ओके। चलिए, तो यहाँ पर कक्षा में ऐसी जार्गन भाषा का उपयोग ना किया जाना चाहिए, क्योंकि जार्गन भाषा जैसी विशिष्ट शब्दावलियों का अगर आप यूज़ करेंगे तो सामने बच्चा कुछ भी नहीं सीख पाएगा, ओके। इसीलिए जार्गन भाषा मुक्त संचार होना चाहिए। विशिष्ट शब्दावली रहित भाषा का, सामान्य स्थानिक भाषा का प्रयोग करना चाहिए। देखिए मैंने आपको पिछली बार भी पिछले वीडियो में ही बताया था कि बच्चे के सामने मान लीजिए कोई नया नया टीचर है, आप नए नए हैं, तो आपकी जो लैंग्वेज होगी वो शुद्ध होगी। तो आप जब क्लासरूम में जाते हो और जाकर बच्चे के सामने शुद्ध हिंदी बोलने लगते हो, और ये जो बच्चे आते हैं वो गांव से आते हैं, तो गांव की बोली वो जानते हैं, ना कि आपकी शहरी बोली को जानते हैं या फिर शुद्ध बोली को जानते हैं। ओके, और जैसे ही आप शुद्ध बोली बोलने लगोगे तो बच्चा कंफ्यूज होने लगा कि लगेगा कि ये मैम क्या कहना चाहती है, है ना, कि ये मैम क्या सिखाना चाहती है, क्या कहना चाहती है। तो यहाँ पर क्या होगा दोस्तों, आपको स्थानिक लैंग्वेज को ध्यान में रखकर स्थानिक लैंग्वेज में स्थानिक भाषा में आपको क्या करना चाहिए, बच्चों के साथ COMMUNICATION करना चाहिए। ओके, तो ये एक बात हो गई। तभी जाकर हमारा जो क्लासरूम होगा वो क्लासरूम में इफ़ेक्टिव COMMUNICATION हो पाएगा। ओके, चलिए आगे देखते हैं। अब देखते हैं गुणात्मक तथ्य और अन्वित क्रम होना चाहिए, यानी कि उसमें क्वालिटी भी होनी चाहिए। आप जो भी कंटेंट उन्हें पढ़ा रहे हैं उन कंटेंट के कैसा होना चाहिए, क्वालिटी वाला होना चाहिए। ओके, ऐसे ही नहीं आप जिसके कोई मतलब ही नहीं होता है, ऐसी बातें हमें बच्चों को नहीं बतानी है। ओके, जो उसके लिए उपयोगी होती है, जो क्वालिटी उसके लिए, जो उसके लिए गुणात्मक होती है, वैसी बातें हमें बच्चों को सिखानी चाहिए। अन्वित क्रम, ओके, तो अन्वित क्रम में भी ये होना चाहिए। उसके बाद एडुटेनमेंट का प्रयोग करना चाहिए। एडुटेनमेंट का मतलब क्या होगा, एजुकेशन के साथ साथ एंटरटेनमेंट भी देना चाहिए। ओके, एंटरटेनमेंट का मतलब क्या होगा, मनोरंजन। ओके, तो शिक्षा का मनोरंजन क्या होगा, शिक्षा का मनोरंजन। तो हमें शिक्षा को मनोरंजन के साथ साथ बात कंटेंट सिखाना चाहिए। ऐसे ही टीचर क्लासरूम में आएगा, इकाई निकालेगा, इकाई इकाई पढ़ लेगा और बच्चों को सिखा लेगा, चलो बच्चों आज यही पाठ पढ़ना है, बच्चे को ऐसे ही पढ़ा लेगा, तो ये हमारा Effective Classroom Communication नहीं हो पाएगा। लेकिन मान लीजिए कोई ऐसा अच्छा सा पाठ है और टीचर जो है उसे बच्चों को मनोरंजन के साथ उसे पढ़ाता है, जैसे कि कोई नाटक करके या फिर कोई गीत गाकर या फिर कोई अभिनय करके बच्चों के सामने उसी कंटेंट को रखता है, तो बच्चे को वहाँ पर जो भी आप अभिनय आपने किया है या फिर कोई नाटक आपने उनके सामने किया है या फिर आपने आ, कोई संगीत उन्हें सुनाया है, तो वो क्या हो जाएगा, उनके लिए मनोरंजक बन जाएगा। ओके, तो यहाँ पर एजुकेशन प्लस एंटरटेनमेंट होना चाहिए। ओके, तभी जाकर हमारा जो क्लासरूम होगा वो कैसा होगा, इफ़ेक्टिव होगा और इसी के कारण हमारा जो COMMUNICATION होगा वो भी इफ़ेक्टिव होगा। उसके बाद प्रभावी कक्षा संचार की प्रक्रिया के तीन सोपान होते हैं। देखिए यहाँ पर उसकी प्रक्रिया के जो सोपान होते हैं वो प्रक्रिया जो प्रभावी कक्षा संचार की जो प्रक्रिया जो संचालित होती है तो उसमें क्या होता है, सबसे पहले छात्रों को जागरूक करना होता है, यानी कि बच्चों को जगाना होता है, ओके, यानी कि बच्चों को जागरूक करना होता है। फिर जाकर बच्चों में रुचि पैदा करनी होती है। जैसे बच्चे को आप जागृत करेंगे तो बच्चों में क्या होगा, रुचि पैदा होगी और जैसे ही बच्चों में रुचि पैदा होगी वैसे ही बच्चों को ज्ञान लेने में आसानी होगी, यानी कि बच्चा कुछ भी अच्छे से सीख पाएगा। ओके, तो ये तीन बातें आपको याद रखना है। छात्रों को सबसे पहले क्या करना चाहिए, जागरूक करना चाहिए, फिर उनमें रुचि पैदा करनी चाहिए और फिर जाकर हमें उसे कुछ पढ़ाना, सिखाना, समझाना चाहिए। ओके, चलिए अब देखते हैं प्रभावी संचार में श्रोता जो होता है निष्क्रिय में से सक्रिय होकर सीखता है, यानी कि अगर आपका COMMUNICATION, EffectiveCommunication अगर आपका होना चाहिए कक्षा में तो किस तरीके से होगा, तो वहाँ पर जो सामने वाला जो श्रोता है, जो बच्चे हैं, वो निष्क्रियता में से सक्रिय होनी चाहिए। ऐसा नहीं कि सक्रिय में से निष्क्रिय बन जाए, ओके, ऐसा नहीं होना चाहिए। हमारा COMMUNICATION ऐसा होना चाहिए कि जो बच्चे निष्क्रिय है, जो सीखने के लिए तैयार नहीं है, वो भी सीखने के लिए उत्सुक होने चाहिए कि चलिए नहीं ये मैम आने वाली है, आज तो बड़ा मज़ा आएगा पढ़ने में, ऐसे उत्सुका, उत्सुकता उसमें होनी चाहिए, यानी कि वो सक्रिय होना चाहिए। ओके, लर्निंग बाय डू, कुछ करके सिखाना उन्हें। करके सिखाना का मतलब आपको पता है ना, करके सिखाना, जो भी सिखाओ वो कुछ करके सिखाओ। ओके, कुछ भी पढ़ाओ तो कुछ करके, यानी कि बच्चों को अगर पाठ पढ़ा रहे हो तो नाटक करके आप जो सिखा रहे हैं, मान लीजिए पाठ में कोई नाटक आया है तो उस नाटक करके आप उसे सिखाते हो तो वो क्या हुआ, करके सिखाना हुआ। ओके, तो यहाँ पर लर्निंग बाय डू के आधार पर क्या किया जाना चाहिए, COMMUNICATION किया जाना चाहिए। कक्षा में भी, कक्षा बीच विषय वस्तु विवादित नहीं होनी चाहिए। कक्षा के बीच में जो भी विषय वस्तु आप जो रखते हो, कंटेंट रखते हो, वो विवादित नहीं होनी चाहिए। वो जो भी आप बच्चे को समझाना चाहते हो वो ही कंटेंट होनी चाहिए, ना कि उसके बाहर की कंटेंट वहाँ पर होनी चाहिए। ओके, प्रभावी संचार में विषय वस्तु उपयोगी होनी चाहिए। ठीक है, जो कंटेंट आप सिखाने वाले हैं वो उसके जीवन में, व्यवहारिक जीवन में, वास्तविक जीवन में कैसे होनी चाहिए, उपयोगी होनी चाहिए, तभी जाकर उसे कहेंगे EffectiveClassroomCommunication। उसके बाद देखते हैं विषय वस्तु विश्वसनीय होनी चाहिए, है ना। तो विश्वसनीय तो होनी चाहिए ताकि मान लीजिए आज, आज आपने बच्चे को जो कुछ सिखाया, फिर थोड़े दिन के बाद वही बात आप उसे पूछेंगे, फिर थोड़े बा-, दिन बाद उसे फिर से वही बात पूछेंगे, तो बच्चे को वो आनी चाहिए। ओके, तो वही हमारी विश्वसनीयता होती है, यानी कि एक से अधिक बार उसका पुनरावर्तन किया जाए तब भी उसका जो भी रिज़ल्ट मिलता है वो उस वही रिज़ल्ट मिलेगा जो पहले मिला था। ओके, यानी कि हर बार एक जैसा ही हमें रिज़ल्ट जब मिलता है उसे ही हम कहते हैं विश्वसनीय। ओके, तो जो कंटेंट होता है वो कैसा होना चाहिए, विश्वसनीय होना चाहिए। इष्टतम अधिगम बिंदु जो बच्चों के लिए उपयोगी हो, यानी कि बच्चों के लिए जो उपयोगी हो वैसे अच्छे से अच्छा अधिगम बिंदु बच्चों के सामने रखना चाहिए। छात्रों के पक्षों का समर्थन होना चाहिए, यानी कि ऐसा नहीं होता कि टीचर अकेला पढ़ाता रहे और बच्चा ऐसे ही पढ़ते रहे, ऐसे पढ़ते रहे, ऐसे ही पढ़ते रहे और फिर जाकर एक दिन फेल हो जाए, ऐसा नहीं होना चाहिए। जो भी कक्षा में आप जो भी COMMUNICATION कर रहे हो तो वहाँ पर छात्रों को भी ध्यान में रखना चाहिए, यानी कि छात्र हमारे लिए इम्पोर्टेंट होने चाहिए। ओके, जो स्टूडेंट्स है हमारे हमारे लिए इम्पोर्टेंट्स होने चाहिए। स्टूडेंट्स को किस तरीके से आता है, किस तरीके से वो सीखता है, ये बातों का ध्यान टीचर को रखना चाहिए, ना कि टीचर को अपना जो भी प्रभुत्व है वो बच्चों को बताना है, ना कि टीचर को अपना जो ज्ञान है वो बच्चों को बताना है। ओके, बच्चे को कितना आता है, बच्चा कितना सीखा है, बच्चा कितना समझा है, उन बातों को, उन पक्षों का समर्थन टीचर को करना चाहिए। विषय वस्तु को मूर्त रूप में प्रस्तुत करना चाहिए। देखिए, मूर्त वस्तु, मूर्त रूप में का मतलब क्या होता है कि जो चीज़ें हम देख सकते हैं, जिसे हम प्रूफ के रूप में बता सकते हैं, ऐसी चीज़ों का टीचर को क्या करना चाहिए, ऐसी ऐसी चीज़ों का टीचर को उपयोग करना चाहिए। जैसे कि हाँ, आप बच्चों को कुछ सिखा रहे हैं तो टीवी के माध्यम से कुछ सिखा रहे हैं तो वो क्या हो गया, मूर्त हो गई, है ना। मान लीजिए बच्चे को आप बता रहे हैं कि हाथी कैसा होता है, ओके, तो आप अगर रियल लाइफ में कहीं पर आपने आपके आसपास, स्कूल के आसपास अगर कोई हाथी आपने देख लिया तो बच्चों को आप वो हाथी दिखाएंगे कि देखिए बेटा वो जा रहा है ना, वो हाथी है, तो बच्चा अच्छे से सीखेगा, वो मूर्त रूप हुआ। जो रियल में जो हाथी को देखता है बच्चा तो वहाँ से उसका कॉन्सेप्ट बहुत ही अच्छे से क्लियर होता है। जैसे कि कुत्ते के बारे में अगर बच्चे को आपको कक्षा एक के बच्चे को बताना है कि कुत्ता कैसा होता है, कुत्ते के बारे में अगर इजी भी लिखवाना है बच्चों के पास, तो कक्षा एक के बच्चे को कुत्ता दिखाया जाए ओरिजिनल में तो बच्चा अच्छे से उसका उसका कॉन्सेप्ट जो होगा वो क्लियर होगा, बच्चा खुद से उसके बारे में अपनी राय देगा। ओके, तो ये हुआ हमारे विषय वस्तु को मूर्त रूप में प्रस्तुत करना। उसके बाद देते कक्षा कैसी होनी चाहिए, सुसंगत होनी चाहिए, यानी कि जिस कंटेंट को हमें सिखाना है उसी कंटेंट के रिलेटेड हमारी कक्षा होनी चाहिए। ओके, चलिए कक्षा सहज एवं सरल होनी चाहिए। ओके, कक्षा का जो वातावरण होता है, जो भौतिक वातावरण होता है, तो वो भौतिक मानो या फिर मनोभौतिक मानो, तो जो भी वातावरण होता है वो कैसा होना चाहिए, वो सहज एवं सरल होना चाहिए। ना कि टीचर को टीचर को क्लासरूम में घुसते ही बच्चे ऐसे ही घबरा जाते हैं। अब कक्षा कक्षा एक के बच्चे होंगे तो कक्षा एक के बच्चे अगर टीचर बहुत ही बहुत ही गुस्सा वाला होगा और अपना गुस्सा गुस्सा वाला चेहरा लेकर क्लासरूम में अगर जाएगा तो कक्षा एक के बच्चे जो होंगे वो डर जाएंगे ना। तो ये बात नहीं होनी चाहिए। यानी कि आपकी कक्षा कैसी होनी चाहिए, सहज एवं सरल होनी चाहिए, जहाँ पर जो छात्र होते हैं वो खुलकर अपनी बातें रख सकते हैं, वो खुलकर आपको क्वेश्चन कर सकते हैं, ऐसी आपकी कक्षा होनी चाहिए। ओके, और ऐसा कक्षा का COMMUNICATION होना चाहिए। चलिए, तो उसे ही हम कहते हैं प्रभावी Classroom Communication. चलिए आगे देखते हैं। अब देखिए प्रभावी कक्षा संचार का मूल्यांकन कैसे किया जाएगा। आपको कैसे पता चलेगा कि ये जो क्लासरूम है उसमें प्रभावी संचार हो रहा है या फिर इफ़ेक्टिव क्लास EffectiveCommunication हो रहा है, तो उसके लिए भी आप, आपको कुछ मूल्यांकन करना पड़ेगा ना। तो ऐसी कौन सी बातों का मूल्यांकन करेंगे तो आपको पता चलेगा कि जिससे ये क्लासरूम कैसा है, प्रभावी COMMUNICATION वाला है। ओके, तो उसके लिए छात्रों की उपस्थिति, अगर मान लीजिए किसी यहाँ पर दो क्लास है, यहाँ पर दो टीचर अलग-अलग टीचर हैं, एक, एक, एक रूम में एक क्लास में मान लीजिए क्लासेस चल रहे हैं, दो क्लासेस हैं और दो क्लासेस में से एक क्लासेस में मान लीजिए हंड्रेड बच्चे पढ़ने आते हैं और ये दूसरे क्लासेस में वन थाउजेंड बच्चे पढ़ने आते हैं। ओके, तो यहाँ पर सौ बच्चे हैं, यहाँ पर हज़ार बच्चे हैं, तो अब आपको पता चला चल गया होगा ना कि यहाँ पर हज़ार बच्चे हैं तो यहाँ पर टीचिंग कैसा होगा, यहाँ पर अच्छा होगा। तो कहने का मतलब है कि जो इफ़ेक्टिव क्लासरूम संचार होता है उसका मूल्यांकन हमें छात्रों की उपस्थिति से पता चलता है। ओके, दूसरा छात्रों की रुचि एवं अभिवृद्धि से पता चलता है कि छात्र कैसी रुचि रखते हैं, कैसी अभिवृद्धि रखते हैं, उसके आधार पर भी हम पता लगा सकते हैं कि ये क्लासरूम इफ़ेक्टिव COMMUNICATION वाला होगा। छात्रों का निष्पादन यानी कि छात्र जो भी परफॉर्मेंस करते हैं एग्ज़ाम में, जो भी रिज़ल्ट लाते हैं या फिर बाहर कोई आ, बाहर कोई जगह जाते हैं वहाँ पर उसका जो परफॉर्मेंस होता है वो कैसा होता है, उसके आधार पर भी पता चलता है कि यहाँ पर जो भी कक्षा चल रही है वो उसमें EffectiveCommunication हो रहा है। ओके, उसके बाद छात्रों की उत्तेजना, तो छात्रों की उत्तेजना भी होनी चाहिए। अगर देखिए क्लासरूम EffectiveCommunication वाला होगा तो बच्चे उत्तेजित होंगे, मान लीजिए किसी टीचर के आने के इंतज़ार में बच्चे होंगे तो हाँ अभी टीचर आएंगे, मुझे पढ़ाएंगे, उत्तेजना होगी उससे। ओके, जैसे कि मान लीजिए हमारे यहाँ शाम को साढ़े सात बजे क्विज होती है ग्रुप में, तो बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं जैसे साढ़े सात बजते हैं ना तो मैसेज कर देते हैं, मैम टाइम हो गया, कब होने वाला है क्विज, कब होने वाला है क्विज। तो यहाँ पर क्या होती है, बच्चे की उत्तेजना होती है, वो लोग उत्तेजित होते हैं कि अब आज साढ़े सात बजे क्विज होने वाली है, कौन से क्वेश्चन आएंगे, कैसे आएंगे, किस तरीके के आएंगे। उनके दिमाग में बहुत सारी बातें होती है और वो उनकी एक्साइटमेंट ज़्यादा होती है। तो वो उससे पता चलता है कि यहाँ पर जो भी COMMUNICATION हो रहा है वो कैसा हो रहा है, EffectiveCommunication हो रहा है। ओके, तो यहाँ पर छात्रों की जो उत्तेजना होती है उससे भी हमें पता चलता है कि ये क्लासरूम में जो COMMUNICATION हो रहा है वो इफ़ेक्टिव है या नहीं है। प्रभावी एवं गुणार्थक तत्वों का प्रयोग किया जाना चाहिए। देखिए यहाँ पर जो भी बच्चे होते हैं वहाँ पर जो गुणार्थक तत्व होते हैं उनका अगर देखिए बच्चों बच्चे प्रयोग करते हैं तो वहाँ से भी हमें पता चलता है कि ये जो कक्षा है उसका जो प्रभा संचार हो रहा है कक्षा में वो कैसा हो रहा है, प्रभावी हो रहा है, यानी कि EffectiveCommunication हो रहा है। तो दोस्तों इस तरीके से हम जो भी हमारा Effective Classroom Communication होता है उसका अगर मूल्यांकन किया जाए तो छात्रों की उपस्थिति से पता चलता है, छात्रों की रुचि एवं अभिवृद्धि से पता चलता है, छात्रों के जो निष्पादन होता है उससे पता चलता है, छात्रों की जो उत्तेजना होती है उससे पता चलता है और प्रभावी एवं गुणार्थक तत्वों के प्रयोग से भी हमें पता चलता है। तो I hope दोस्तों यहाँ पर आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा कि इफ़ेक्टिव क्लासरूम के लिए क्या-क्या ज़रूरी होता है। ओके, तो यहाँ पर आज के लिए इतना ही दोस्तों। I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो इसे लाइक करना भूलना नहीं और दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा, इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही। Thank you so much.